कोलकाता और हत्या केस में कई वीडियोस हमने आपके लिए बनाए हैं। कई वीडियोस के जरिए हमने आपको कई अहम जानकारियां दी है। कोलकाता कांड ने जो आग पश्चिम बंगाल में लगाई है वह बुझने का नाम नहीं ले रही है। जूनियर डॉक्टरों का गुस्सा कम नहीं हो रहा है, वह अपनी मांगों को लेकर जिद पर अड़े हुए हैं और मामले में जिस तरह से जांच एजेंसियां एक्टिव हुई है, जूनियर डॉक्टरों के प्रदर्शन और हड़ताल तक तो ठीक था, शायद धीरे धीरे यह मामला शांत भी हो जाता, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो फटकार लगाई है, सीबीआई और ईडी ने जो मामले में एक्शन लिया है, एक के बाद एक खुलासे हो रहे हैं और कोलकाता के विशेष अदालत ने आरोपियों को लेकर जो कहा है उससे तो यह पक्का है कि डॉक्टर बेटी के दरिंदों को जल्द से जल्द फांसी होगी। कोलकाता कांड ने कैसे मचाया टीएमसी में भूचाल? कोर्ट ने बेल देने से क्यों कर दिया इनकार? क्या प्रिंसिपल को होगी फांसी की सजा? इसका जवाब हर कोई जानना चाहता है। वीडियो में आगे बताएंगे ईडी सीबीआई ने मामले में क्या किया, कब तक डॉक्टर बेटी के दरिंदों को सजा मिलेगी, इसे जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में लेडी डॉक्टर के मर्डर केस में तीन महीने बाद बड़ा अपडेट सामने आया है। चार्जशीट द्वारा असली कातिल का पता लगते ही कोर्ट ने अंतिम फैसला सुनाना शुरू कर दिया है। अब बहुत जल्द डॉक्टर बेटी के दरिंदे को सजा मिलने वाली है। अब बहुत जल्द हमारी डॉक्टर बेटी को इंसाफ मिलने वाला है। तीन महीने बाद इस केस में ऐसा खुलासा हुआ है, एक ऐसा मोड़ सामने आया है जिसने हर किसी को हिलाकर रख दिया है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि डॉक्टर बिटिया को जल्द से जल्द इंसाफ मिले तो कमेंट में वी वांट जस्टिस जरूर लिखिए। सब कुछ विस्तार से आपको बताते हैं, इसलिए आपसे सिर्फ एक ही निवेदन है, आप चैनल को सब्सक्राइब भले ही न करें, लेकिन आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि हमारी डॉक्टर बेटी को इंसाफ मिल सके। कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में जूनियर डॉक्टर की दुष्कर्म के बाद हत्या का मामला अब राष्ट्रीय मुद्दा बन चुका है। आठ अगस्त की रात इकतीस साल की महिला डॉक्टर के साथ जिस तरह की बर्बरता की गई थी, उसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया। जूनियर डॉक्टर के साथ आठ और नौ अगस्त की दरमियानी रात दुष्कर्म किया गया और उसकी हत्या कर दी गई। मृतका मेडिकल कॉलेज में चेस्ट मेडिसिन विभाग की स्नातकोत्तर द्वितीय वर्ष की छात्रा और प्रशिक्षु डॉक्टर थीं। लेकिन अब तीन महीने बाद इस केस में एक और नया मोड़ सामने आया, जिससे लोगों का सीबीआई पर से भी भरोसा उठ गया। पश्चिम बंगाल में ममता सरकार नहीं कर पा रही है डॉक्टर्स के साथ न्याय। लगातार हो रही देरी से बुरी तरह नाराज हो गए डॉक्टर। दरअसल पश्चिम बंगाल में सरकारी अस्पतालों के जूनियर डॉक्टरों ने प्रदर्शन किया। उन्होंने आरजी कर अस्पताल में सहकर्मी की हत्या और बलात्कार के मामले में सीबीआई द्वारा दाखिल चार्जशीट में गंभीर खामियों का आरोप लगाया।
सीबीआई धिक्कार, এই সিবিআই কি হলো?
पश्चिम बंगाल जूनियर डॉक्टर्स फ्रंट के नेतृत्व में यह प्रदर्शन न्याय की मांग के लिए किया गया, जिसमें डॉक्टरों ने कहा कि इस मामले की पूरी जांच होनी चाहिए। प्रदर्शनकारियों ने सीबीआई पर सवाल उठाते हुए पूछा कि साक्ष्यों को एकत्र करने के बाद फॉरेंसिक जांच के लिए भेजने में पांच दिन क्यों लगे। उन्होंने चार्जशीट में इस देरी का जवाब ना मिलने पर नाराजगी जताई। डॉक्टरों का मानना है कि इस तरह की देरी से जांच और पीड़िता को न्याय मिलने में बाधा आ सकती है। डब्ल्यूबीजेडीएफ ने सीबीआई द्वारा दाखिल चार्जशीट में कई अहम जानकारियों की कमी पर भी सवाल उठाया। एक प्रमुख मुद्दा यह है कि चार्जशीट में मुख्य आरोपी sanjay roy के उन 27 मिनट के दौरान की गतिविधियों का जिक्र नहीं किया गया, जब तीन बजकर छत्तीस मिनट से लेकर चार बजकर तीन मिनट तक पीड़िता का शव मिला था। डॉक्टरों का मानना है कि इस समय में हुए घटनाक्रम से अहम सुराग मिल सकते थे, लेकिन चार्जशीट में इसे शामिल ही नहीं किया गया। डॉक्टरों ने चार्जशीट में एक अहम फॉरेंसिक सबूत के अभाव को लेकर भी चिंता जताई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पीड़िता के शरीर पर पाए गए सफेद चिपचिपी तरल का उल्लेख है, लेकिन प्रदर्शनकारियों ने सवाल किया कि क्या इसका डीएनए परीक्षण किया गया। चार्जशीट में इस सबूत का जिक्र न होने पर भी जांच में सवाल उठ रहे हैं। प्रदर्शनकारियों ने दावा किया कि सीबीआई की चार्जशीट ज्यादातर कोलकाता पुलिस की प्रारंभिक जांच पर आधारित है, जिसने इस मामले की जांच सबसे पहले शुरू की थी। बाद में कोलकाता हाई कोर्ट ने मामले को सीबीआई को सौंप दिया था। डॉक्टरों ने पूछा कि क्या सीबीआई ने चार्जशीट दाखिल करने से पहले कोई गहन जांच की, क्योंकि उन्हें लगता है कि कई अहम सबूत इसमें शामिल किए ही नहीं गए। आपको बता दें, यह विरोध प्रदर्शन जिसमें हजारों लोग शामिल हैं, कोलकाता के उत्तरी हिस्से में स्थित सीबीआई के सॉल्ट लेक कार्यालय के बाहर किया जा रहा है। डब्ल्यूबीजेडीएफ ने मामले में पूरी और शीघ्र जांच की मांग की है ताकि आरोपी को कड़ी से कड़ी सजा दी जा सके और पीड़िता को न्याय मिल सके। लेकिन डॉक्टरों का कहना है कि इस मामले में दाल में कुछ तो काला है, क्योंकि आरोपी संजय भी यही कह रहा है कि ममता सरकार उसे फंसा रही है। ममता सरकार ने उसे अपनी बोलती बंद रखने को कहा है।
পুরো ভয় দেখানো হয়েছে আগে করে আসলদের বাঁচানোর জন্য আমাকে ফাঁসিয়েছে। আমি জজ সাহেবকে বলছি যে স্যার আমি কিছু করিনি, আমাকে ওপর থেকে নিচে নামিয়ে দিল। এটা কি কোনো ন্যায়? এটা ভারত সংবিধানের ন্যায়? হ্যাঁ।
ममता सरकार ने उसे धमकी दी है तो आखिरकार mamata banerjee क्यों नहीं चाहती कि इस मामले का सच सामने आए? दोस्तों, मुख्य आरोपी साबित होने के बाद अब sanjay roy अपने आप को निर्दोष बता रहा है। वह कोलकाता पुलिस कमिश्नर vinit goyal पर सीधा-सीधा आरोप लगा रहा है कि उन्होंने ही उसे फंसाया है। आरोपी sanjay roy ने साजिशकर्ता के तौर पर कोलकाता के पूर्व पुलिस कमिश्नर vinit goyal और special deputy commissioner detective department का नाम लिया है।
Sanjay Roy ने चिल्लाकर कहा कि उन्होंने मुझे फंसाया है, मुझे बोलने तक नहीं दिया। वो बड़े अधिकारी हैं, मैं उनका नाम लूंगा। विनीत गोयल और स्पेशल डीसी ने साजिश रची और मुझे फंसाया। उन्होंने मामले की शुरुआती जांच की और मुझे फंसा दिया। उन्होंने आरोप लगाया कि कोलकाता पुलिस और RG Kar Hospital के प्रिंसिपल ने मिलकर कई अहम सबूतों को नष्ट कर दिया ताकि इस केस का असली दोषी पकड़ा न जाए, क्योंकि जिस तरीके से डॉक्टर बेटी के साथ दुष्कर्म किया गया था वो एक अकेले व्यक्ति sanjay roy के बस की बात नहीं थी। उसने कहा कि घटना के समय कोलकाता पुलिस के आयुक्त रहे विनीत गोयल और कोलकाता पुलिस के खुफिया विभाग के विशेष उपायुक्त ने साजिश करके उसे मामले में फंसाया है।
অফিসার, আমি নাম বলে দিচ্ছি, বিনীত গোয়েল, যিনি আছেন ডিসি স্পেশাল, ওনারা নিজেরা আমাকে ফাঁসিয়েছে। সবকিছু ওরা আমাকে হুমকি দিয়েছে।
उसने आरोप लगाया कि राज्य सरकार ने भी विनीत गोयल का समर्थन किया है। दरअसल कोलकाता की घटना की शुरुआती जांच पुलिस आयुक्त विनीत गोयल की निगरानी में हुई थी। कोलकाता कांड में 14 अगस्त की रात में भीड़ द्वारा हॉस्पिटल में हमला करने की घटना को लेकर विनीत गोयल पर भी कई आरोप लगे थे। सुप्रीम कोर्ट ने भी कोलकाता पुलिस की मुस्तैदी पर सवाल उठाए थे। आपको बता दें कि जब यह घटना हुई थी तो विनीत गोयल पर ट्रेनी डॉक्टर के परिवार ने रिश्वतखोरी के आरोप लगाए थे। एक बार फिर उसी विनीत गोयल का नाम sanjay roy ने लिया है। विनीत गोयल को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee का करीबी भी माना जाता है। sanjay roy के इस आरोप के बाद राज्यपाल ने इस मामले में सीएम से विस्तृत रिपोर्ट मांगी है। अब सवाल यही है कि जो sanjay roy आज से तीन महीने पहले अपना गुनाह खुद ही कबूला था, वही अब अचानक फांसी के डर से अपना बयान कैसे बदल रहा है? लोग sanjay roy की हरकत से अच्छे से वाकिफ हैं। आप जानते होंगे कि संजय किस तरह से रेड लाइट एरिया जाता था, किस तरीके से उसे लड़कियों का शौक था, किस तरह से उसने कई शादियां कर रखी थीं और वह शराब पीने के बाद किस तरह का हैवान बन जाता था। sanjay roy की बर्बरता डॉक्टर बिटिया के साथ कोरे कागज की तरह साफ है। इसमें और भी कोई अपराधी इन्वॉल्व है या नहीं, लेकिन संजय इसमें पूर्ण रूप से इन्वॉल्व है। mamata banerjee की सरकार आखिरकार sanjay roy को क्यों धमका रही है, या फिर sanjay roy इस मामले में झूठ बोल रहा है और खुद को बचाने की कोशिश कर रहा है? कुल मिलाकर यह मुद्दा लगातार बंगाल में चर्चा का विषय बना हुआ है। इस मुद्दे पर सियासत भी गर्म है। आपको बता दें कि जब यह घटना हुई थी तो पकड़े जाने के बाद sanjay roy ने खुद ही अपना गुनाह कोलकाता पुलिस के पूछताछ के दौरान कबूला था। उसने दरिंदगी की जानकारी भी दी थी।
उसने यह भी बताया था कि डॉक्टर को कहां-कहां उसने मारा और किस तरह से दरिंदगी से उसने कत्ल किया था। लेकिन अब तीन महीने बाद उसका बयान पूरी तरह से पलट गया है। ऐसे में सवाल यह है कि वो वाला बयान सही था या फिर अब संजय सही बोल रहा है, और अगर संजय अब सच बता रहा है तो असली कातिल कौन है? लोगों का कहना है कि डॉक्टर और केस में सच को दबाया जा रहा है। पुलिस कमिश्नर पर बिना जांच सुसाइड केस बताने के आरोप लगे। डॉक्टर और मर्डर केस की जांच का नेतृत्व कोई और नहीं बल्कि mamata banerjee के साथ खड़े कमिश्नर vinit goyal कर रहे थे। सीबीआई सूत्रों का कहना है कि sandeep ghosh पूछताछ के दौरान लगातार अपने बयान बदल रहे हैं और जांच एजेंसी उनके जवाबों से संतुष्ट नहीं है। चलिए अब जानते हैं कि sandeep ghosh को बंगाल की ममता सरकार ने कैसे और कब-कब बचाने की कोशिशें की। sandeep ghosh अस्पताल के सबसे बड़े पद पर थे। ऐसे में परिजनों की गैर मौजूदगी में उनकी जिम्मेदारी बनती थी कि मामले की पूरी जानकारी होते हुए वह खुद से एक्शन लेकर एफआईआर करवाते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। यहां तक कि ट्रेनी डॉक्टर के परिजनों को इस मामले की जब जानकारी दी गई तो इसे आत्महत्या बताया गया। घटना के सामने आने के बावजूद sandeep ghosh पर कोई कार्रवाई नहीं हुई और ना ही उनसे इस्तीफा मांगा गया। यहां तक कि उनके खिलाफ एक्शन को लेकर कोई कदम नहीं उठाए गए। हद तो तब हो गई जब sandeep ghosh ने इस्तीफा दिया भी, लेकिन उसे स्वीकार नहीं किया गया। और तो और sandeep ghosh को Kolkata national medical college and hospital का प्रिंसिपल नियुक्त कर दिया गया। सीधे शब्दों में कहे तो डिमोशन या पनिशमेंट की जगह sandeep ghosh का प्रमोशन कर दिया गया। sandeep ghosh का प्रमोशन किसके इशारे पर हुआ या उन्हें बचाने की कोशिश किसने करवाई, इसकी जांच होना बाकी है। आरजी कर मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में ट्रेनी डॉक्टर से दुष्कर्म और हत्या के मामले में सीबीआई अब पूरक आरोप पत्र दाखिल करेगी। इस पूरक आरोप पत्र में दुष्कर्म और हत्या की घटना के बाद शुरुआती चरण की जांच के दौरान सबूतों से छेड़छाड़ और उसमें किए गए बदलाव के दोहरे पहलुओं का विवरण होगा। कोलकाता हाईकोर्ट द्वारा जांच का प्रभार केंद्रीय एजेंसी को सौंपे जाने से पहले प्रारंभिक चरण की जांच कोलकाता पुलिस ने की थी। आपको बताते हैं पूरक आरोप पत्र होता क्या है। यह पत्र आपराधिक कार्यवाही में इस्तेमाल किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण कानूनी दस्तावेज है, जिसका उपयोग प्राथमिक आरोप पत्र में शुरू में प्रस्तुत की गई जानकारी और साक्ष्य को बढ़ाने के लिए किया जाता है। भारत में पूरक आरोप पत्र दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा एक सौ तिहत्तर आठ द्वारा शासित होते हैं।
यह धारा पुलिस को आगे की जांच करने और प्रारंभिक आरोप पत्र दाखिल करने के बाद नए साक्ष्य या जानकारी सामने आने पर पूरक आरोप पत्र दाखिल करने का अधिकार होता है। धारा एक सौ तिहत्तर आठ सीआरपीसी यह सुनिश्चित करती है कि अदालत को मामले में सभी प्रासंगिक घटनाक्रमों की जानकारी दी जाए और निष्पक्ष और व्यापक सुनवाई सुनिश्चित करने के लिए आवश्यकता अनुसार अतिरिक्त साक्ष्य या आरोपों को शामिल करने की अनुमति दी जाए। यानी इस मामले में सबूतों से छेड़छाड़ करने वालों को भी कड़ी सजा मिलने के आसार नजर आ रहे हैं। इतना लंबा समय बीत जाने के बावजूद ठंडी पड़ी ममता सरकार ने अभी तक कोई भी एक ऐसा एक्शन नहीं लिया है जो पश्चिम बंगाल की जनता का गुस्सा काबू कर सके या उनकी छवि को बेहतर कर सके। दोस्तों, संदीप घोष पर एक नहीं कई गंभीर आरोप लगे। कोलकाता के लेडी डॉक्टर केस की जांच पर पूरे देश की नजरें टिकी हुई हैं और इसको लेकर पूरे देश में गुस्से का माहौल है। दोस्तों, इस समय लोगों के बीच एक चर्चा और जोर पकड़ रही है। उनका मानना है कि संदीप घोष और उसके समस्त सहयोगियों को काला पानी की सजा दी जाए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि काला पानी की सजा फांसी से भी खतरनाक होती है। कहा जाता है कि जिसे काला पानी की सजा दे दी जाती है वह कैदी जीना चाहे तो जी नहीं पाता और मरना चाहे तो मर नहीं पाता, बस जीवन भर तड़पता रहता है, तिल तिल मरता जीता रहता है। फांसी में तो बस दो मिनट में मुक्ति मिल जाती है, परंतु काले पानी की सजा में एक लंबे समय तक मुक्ति नहीं मिल पाती है। यदि कैदी किसी तरह से 40 साल तक जीवित भी रहता है तो मानो उसे 40 सालों तक रोज फांसी से भी बदतर सजा मिल रही है। और इसीलिए Kolkata Case में बहुत लोग चाहते हैं कि संदीप घोष और उसके सहयोगियों को काले पानी की सजा दी जाए। वैसे इस पर आप सभी की क्या राय है? अपने विचार कमेंट में जरूर लिखें। सीबीआई जांच के आधार पर कोर्ट इसी महीने के आखिरी तक अपना अंतिम फैसला सुना सकती है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो में हमारी मेहनत के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाएं।